तो जिस प्रक्रिया को आप आध्यात्मिक कहते हैं, वो कोई मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया नहीं है? इसका आपकी आदाश्ट से कोई लेना देना नहीं है. ये प्रक्रिया जीवन की है ये अस्तित्व से जुड़ी प्रक्रिया है ये तभी हो सकती है जब आप खुद को बस जीवन का एक अंश बना लेते हैं ऐसा करने के लिए हम यहां कई चीज़ें करते हैं आपने यहां आश्रम में कई लोगों को नारंगी रंग के टैग लगाए गूमते देखा होगा आप वो साइलन्स टैग पहन लीजिए और बस चुप रहिए अपना मूँ बंद रखने से सिर्फ आधा काम ही होता है मौन होना तभी संभव है जब आप खुद को बहुत ज्यादा महत्व नहीं देते हो अगर आप खुद को कुछ समझते हैं अगर आप सोचते हैं मैं स्मार्ट हूँ तो आप चुप कैसे हो सकते हैं आप ही बताईए अगर आप सोचते हैं मैं स्मार्ट हूँ तो आप चुप कैसे रह सकते हैं? अगर आपको आइसास होता है कि आप असल में मूर्ख हैं, आपको इस अस्तित्व में कुछ भी नहीं पता, तब… है न? तब आप जीवन को बड़े अच्रच से देख सकते हैं. मन में एक भी विचार आये बिना. अगर आपको लगता है कि आप हर चीज़ के बारे में जानते हैं, तो आपके दिमाग में एक्स्प्लेनेशन और कैल्गुलेशन और बक्वास चलती रहेगी. अगर आप एक चीज़ देखते हैं, तो हजारों विचार शुरू हो जाएंगे. है न? आज आप इस सत्संग में पूरी तरह से मौन होकर नहीं बैठे हैं. आप मुझसे सहमत हो रहे हैं, असहमत हो रहे हैं, अपने भीतर कॉमेंट कर रहे हैं, अपने बगल में बैठे इनसान के कपड़ों पर कॉमेंट कर रहे हैं, उसकी तारीफ कर रहे हैं, उसकी बुराई कर रहे हैं, सब कुछ चल रहा है क्या मैं गलत हूँ? क्योंकि जिस पल आपको लगता है, कि आप जो सोचते हैं, वो महत्वपून है तब आप उसे रोक नहीं सकते हैं, उसे रोकने का कोई तरीका नहीं है ये बस लगतार चलता रहेगा, चलता रहेगा जब आपको एहसास होता है कि जीवन के संदर्ब में आपके विचारों की कोई कीमत नहीं है बस यादाष्ट खुद को बार-बार दोहरा रही है ये बस वही पुरानी बकवास है जो खुद को दोहरा रही है लेकिन अगर आप उत्साहित हैं, अगर आप इस दोहराने से मोहित हो गए हैं अगर आप सोचते हैं कि ये बहुत शांदार है तो आप इसे नहीं रोक सकते हैं अगर आप इसके पैटर्न्स को देख पाते हैं, अगर आप इसकी मूर्खता को देख पाते हैं तब आप धीरे धीरे खुद को इससे दूर कर लेंगे और ये डह जाएगा क्योंकि बिना ध्यान दिये ये जारी नहीं रह सकता